हेलो एवरीवन, तो 11 jpsc के अगर आप कैंडिडेट हैं और Jharkhand के बाहर अभी फ़िलहाल रहते हैं तो शायद आपको इस बात का टेंशन हो रहा होगा कि jpsc का जो admit card है वो कब आएगा, क्योंकि उसके बाद ही आप लोगों का कंफर्म होगा थोड़ा सेंटर वगैरह, और जिनको टिकट ये सब लेना है उसमें से कुछ लोगों को चिंता हो रहा है। तो अभी रिसेंट का जो jpsc का अलग अलग एग्जाम्स चल रहा है या चला है, उसमें क्या ट्रेंड फॉलो हुआ है उसके हिसाब से हम आपको एक एक्सपेक्टेड डेट देने वाले हैं, admit card कब आ सकता है इसका, ठीक है। तो आमतौर पे वैसे तो आपको टिकट करवा के ही रख लेना चाहिए, क्योंकि एक कंफर्मेशन तो आ ही गया है 17 मार्च वाला, तो उसके बाद भी अभी वेट ना ही कीजिए। लेकिन अगर कुछ लोग वेट कर भी रहे हैं या थोड़ा उनको टेंशन है तो उनके लिए ये video रहेगा, ठीक है। ज़्यादा लंबा कोई video नहीं रहेगा, छोटा video में हम बात कर देंगे सारा बात पे। और जो भी लोग jpsc का टेस्ट सीरीज़ लेना चाहते हैं GS1 का, वो ले सकते हैं। इंडिया जीएस वाला जो टेस्ट सीरीज़ है वो बहुत अफोर्डेबल प्राइस में अवेलेबल है। टोटल 10 प्रैक्टिस टेस्ट है। और अभी कूपन कोड स्प्रिंग लगाइएगा, SPRING, ये कूपन कोड लगाइएगा तो आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी मिल जाएगा, यानी ये 149 पे आपको पे नहीं करना पड़ेगा, लगभग 120 रुपये के लगभग में आपको ये टेस्ट सीरीज़ मिल जाएगा। तो ये कूपन कोड लगा करके आप इस टेस्ट सीरीज़ को एक्सेस कर सकते हैं। पहला टेस्ट जो है इसका फ्री है exam cluster app में, इसका लिंक हम लगा देंगे पहले कमेंट में, वहाँ से पहला टेस्ट लगा के आप देखिए, अच्छा लगेगा तो फुल आप इसको बाय कर सकते हैं। कूपन कोड स्प्रिंग लगाना है, ये नया कूपन कोड है, थोड़े टाइम के लिए ही वैलिड रहेगा। चलिए बात करते हैं, अभी रिसेंट में आपका jpsc backlog वाला पेपर हुआ था, जिसका I hope कि सब लोग सॉल्विंग इसको कर ही लिए होंगे। बहुत ही रिलेवेंट पेपर रहेगा आपके लिए, क्योंकि सबसे लेटेस्ट है ये jpsc level का। तो <clears throat> इसका एग्जाम जो है सो 21 जनवरी को हुआ था और इसका admit card काफ़ी पहले यानी 10 जनवरी को ही आ गया था। लेकिन ध्यान रखेंगे बैकलॉग वाला पेपर था ये काफ़ी पहले से इसका काम चल रहा था, इतना फास्ट ट्रैक मोड में ये सब नहीं हुआ था। अभी एक jpsc का सिविल जज का भी पेपर हुआ है, मतलब होने वाला है, हुआ नहीं है, इसका काम भी चल रहा है रिसेंट में। 10 मार्च को इसका जो एग्जाम है वो निर्धारित है और इसका admit card जैसा कि jpsc अपने वेबसाइट पे खबर दिया है 5 मार्च से वो लोग आउट करेंगे, ठीक, यानी सिर्फ 5 दिन admit card के लिए समय दिया जा रहा है। तो केवल 5 दिन के अंदर अंदर आपका, आपको admit card देख के अपना सेंटर का जुगाड़ वगैरह कर लेना है, जो भी है रहने वहने का इंतजाम आपको करना है। तो ये सिविल जज का भी चल रहा है, सबसे रिसेंट में यही एग्जाम है, इसलिए इसको मानते हुए अगर 11th jpsc में आप लोग देखने का कोशिश करेंगे तो 11th jpsc एक तो फास्ट मोड में चल ही रहा है और admit card अगर रिसेंट एग्जाम से कंपेयर करें तो 10 से 12 मार्च के बीच में आ जाना चाहिए। ये अगेन हम एक्सपेक्टेड बता रहे हैं अभी जो सिविल जज वाला चल रहा है उसके ट्रेंड के हिसाब से। jpsc फास्ट मोड में है तो हो सकता है कि 10 तारीख से काफ़ी पहले भी आपका admit card निकाल दे, क्योंकि ये एग्जाम जो है काफ़ी ज़्यादा बड़ा है, इसमें नंबर ऑफ एस्पिरेंट बहुत ज़्यादा है, तो हो सकता है कि इससे पहले भी आ जाए, सात तारीख तक आठ तारीख तक भी आ जाए, तो आपको आश्चर्य नहीं होना चाहिए। लेकिन लेटेस्ट बहुत लेट भी करेगा तो बारह मार्च तक आ ही जाएगा। अगर बारह मार्च तक भी admit card नहीं आता तो समझिए कि फिर थोड़ा सा कुछ ना कुछ गड़बड़ चल रहा है, एग्जाम डिले वगैरह का इशू हो सकता है। लेकिन jpsc क्योंकि इतना फास्ट चल रहा है तो हमको लगता है दस से बारह मार्च तक आराम से admit card आपका आउट हो जाना चाहिए। एग्जाम सेंटर का जहाँ तक बात है तो प्रीवियस जो jpsc हुआ था सेवेंथ टू टेंथ वाला, उसमें जो एग्जाम सेंटर था वो बहुत लोगों का साइड साइड में इधर उधर फेंका था, बट JSSC सीजीएल जैसा वाइल्ड सेंटर नहीं दिया था। जैसे JSSC सीजीएल में आप लोग देखेंगे बहुत लंबा लंबा दूरी तक फेंका था, वैसा नहीं हुआ था। jpsc में बहुत सारा लोग था जिसको अपना होम सिटी या फिर होम सिटी के आसपास मिल ही गया था। तो एक्सपेक्टेड तो है कि इस बार ऐसा ही करना चाहिए, लेकिन अब jpsc कुछ कहा नहीं जा सकता क्योंकि नंबर ऑफ फॉर्म पे निर्भर करेगा। अगर फॉर्म बहुत ज़्यादा होगा तब सब कोई को होम सिटी या होम डिस्ट्रिक्ट मिलना मुश्किल रहेगा, ठीक है। और आमतौर पे जो आउटसाइडर्स होते हैं, आउटसाइड स्टेट वाले लोग, उन लोगों को बड़ा बड़ा जो टाउन होता है, जो वेल कनेक्टेड होता है रेलवे रूट से, वही सब अलॉट किया जाता है। लेकिन अब क्या खेल खेलता है वो तो हम लोग को admit card आने पर ही समझ में आएगा। तो इस छोटा video में हम आपको admit card का डाउट सॉल्व कर दिए। बाकी आप लोग तैयारी बहुत अच्छा से करते रहिए, रिवीजन पे ध्यान दीजिएगा और कोई डाउट होगा तो कमेंट में पूछ सकते हैं। मेरा नाम है ऋषिकेश, जय हिंद।